दोस्तों, आज इस वीडियो में CTET को क्रैक करने के लिए केवल मात्र एक तरीका बताऊंगा जिससे आप आने वाले भविष्य को बेहतरीन दिशा दे पाएंगे। हर बहन हर भाई का कमेंट है कि बहुत ज्यादा हम परेशान हैं, हमारे परिवार वाले हमसे बहुत दुखी हो चुके हैं, हमसे परेशान हो चुके हैं, हमसे नाराज हो चुके हैं कि हमारा CTET नहीं क्लियर हुआ है और काफी बार प्रयास करा है और लास्ट ये चांस रहेगा। तो नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों, आप सभी का स्वागत है GURUJI WORLD EXAM STUDY platform में। This is Dheeraj Dwivedi from GURUJI WORLD. हर बहन हर भाई के माता पिता को मेरा जय हिंद, वंदे मातरम, इंकलाब जिंदाबाद। केवल एक गलती कौन सी कर रहे हैं, क्या तरीका हो सकता है एग्जाम के कुछ क्षण पहले, तो जरा ध्यान देना है कौन सा मूल मंत्र है उन बच्चों के लिए जिनका नहीं निकला है या पहली बार बैठने जा रहे हैं। तो सबसे पहला पॉइंट यह है कि आप किस स्टेट से आते हैं, तो वहां स्टेट के बच्चे कमेंट करेंगे कि कौन सा जो बच्चा है वो कौन से स्टेट से है, कौन से डिस्ट्रिक्ट से है, यह भी मुझे पता चलता रहे कि वहां की भाषा क्या है। और चैनल पर पहली बार है, चैनल को सब्सक्राइब कर लें क्योंकि यहां पर क्लासेस का सिलसिला थमता नहीं गाइस। देखिएगा, सबसे पहला पॉइंट आता है पेपर वन और पेपर टू। पेपर वन में देखा होगा, पेपर टू में देखा होगा सीडीपी मनोविज्ञान, ठीक है, थर्टी नंबर, और तीस नंबर की हिंदी, इंग्लिश और संस्कृत या फिर अन्य सब्जेक्ट लेते हैं वो भी तीस नंबर का। फर्स्ट पेपर की बात कर रहे हैं प्राथमिक स्तर की, और ईवीएस भी तीस नंबर की, मैथ भी तीस नंबर की, है ना। और दोस्तों सेकंड पेपर में सीडीपी और इंग्लिश और इंग्लिश यहां तक आपका सेम रहता है तीस तीस तक, लेकिन जो बच्चे होते हैं आर्ट और साइंस में, उनमें एसएसटी आर्ट में और साइंस मैथ का आ जाता है साठ साठ नंबर का वहां पर आपका साइंस वाले बच्चों में, ठीक है। तो चीजें बिल्कुल क्लियर होने के लिए आपको करना क्या पड़ेगा, तो सबसे पहले ये याद रखिएगा, यूपी टेट हो चाहे एमपी टेट हो चाहे REET हो और किसी भी स्टेट की परीक्षा हो, उसका बिल्कुल सिलेबस CTET के बिल्कुल सिलेबस से अलग होता है, आधा से ज्यादा अलग होता है। अब समझेंगे कैसे इस चीज को, बड़ा बहुत ही अच्छी तरीके से समझेंगे कि ये REET वाले यूपी टेट एमपी टेट ये नशे में पेपर बनाते हैं और सिलेबस से बाहर बना देते हैं, लेकिन कभी भी CTET का पेपर जिंदगी में एक एक क्वेश्चन याद रखना कभी भी बाहर नहीं जाएगा सिलेबस से। अब बात आती है गलती क्या कर रहे हैं गाइस, यहां पर केवल एक मेथड बताने वाला हूं मैं, और वो मेथड अगर आपने अपना लिया तो मैं कहता हूं ठोक के, तार ठोक के कहता हूं भैया कि पूरे पूरे दो से तीन लाख बच्चे हमने पिछली बार अपने एग्जाम्स में यहां पर कमेंट्स मैंने आपको टेलीग्राम पे डाले थे, ठीक है ना, आपको वहां पर पोल भी डाला था, और कितने गाइज वहां पर पास हुए थे आपको खुद पता होगा, पुराने बच्चे जानते होंगे। गलती क्या कर रहे हैं, सबसे पहले यदि आप चयन ही नहीं करेंगे, यानी क्या चयन कर रहे हैं, क्या मुझे पढ़ना है, कौन सी बुक पढ़ना है, यार बुक नहीं पढ़नी है आपको। आपको किसी दोस्त ने बता दिया ये बुक पढ़ना है तो आपने खरीद लिया, किसी दूसरे से मिला उसने अपना व्यू दे दिया, अरे उसने वो क्या ऑफिसर बन गया यार गाइज। अपने को देखो, अपना सिलेबस उठाओ। चलो सिलेबस नहीं उठा रहे हो कोई बात नहीं, आपको पास करना है, इसकी चीज बताते हैं जिसके लिए आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए। अगर आपको देखिएगा, आपको सबसे पहले क्या करना है, अपना कॉन्सेप्ट क्लियर करना है, और कॉन्सेप्ट कैसे क्लियर करोगे, कैसे कैसे क्वेश्चंस आते हैं वो भी बताऊंगा। सबसे पहला पॉइंट है कि तैयारी दो भागों में।
दो भागों में करनी है। CTET की बात कर रहा हूं गाइस, ध्यान देना। 50% कॉन्सेप्ट प्रश्न आते हैं जो आपके दिमाग को यहां पर कह, कहेगा आगमन विधि के जनक कौन है, कहेगा आपसे एस आर थ्योरी किसने दी है। 50% क्वेश्चन पैडागॉजी के आते हैं, यानी आपका अगर ईवीएस पार्ट, आपका मनोविज्ञान पार्ट 30 नंबर का है तो उसमें 15 क्वेश्चन ही होंगे आपके कॉन्सेप्ट और 15 क्वेश्चन ही पैडागोजी के होंगे। एक एक नपा तुला आता है CTET में, कभी एक ना इधर ना एक उधर। तो बस याद रखना है। अब बच्चे बहुत सारे मैथ में प्रॉब्लम हो जाते हैं और वो क्या करने लगते हैं, अभी मैं मैथ के लिए बताऊंगा, गजब की बात बताऊंगा आपको, देखना कैसे यहां पर क्रैक करें। 50% कॉन्सेप्ट प्रश्न आते हैं जिसमें आपको डायरेक्ट क्वेश्चन पूछेगा कि ये, ये किसने दिया है, और 50% यानी 15 क्वेश्चन आपके हर विषय से आते हैं। कैसे आपसे कहेगा कि अगर छात्र परेशान है कक्षा में तो आप क्या करेंगे, यानी छात्र और अध्यापक के बीच में संबंध आता है और उनको कैसे आप हैंडल करेंगे, ठीक है, वो चीजें भी आपको बताऊंगा। सफलता से चौंकाना है अगर सभी को, 120 प्लस नंबर या 110 से 120 के क्राइटेरिया में आपको आना है तो केवल पहले आने के लिए कॉन्सेप्ट को समझना पड़ेगा, यानी 50% का जो कॉन्सेप्ट आता है उसको तो समझना जरूरी है ना, उसी से तो हमारा पैडागोजी भी तो बनेगा। अगर वो कॉन्सेप्ट समझ गए तो उस चीज से भैया हम पैडागोजी आसानी से तैयार कर सकते हैं। लेकिन क्या आप इनके लिए किताब का यूज कर रहे हो और कौन सी किताब चुन रहे हो, क्या ये आपने सोचा है? मैं किताब नहीं बताने वाला हूं जिससे आप परेशान हो कि हम किताब कोई बताने वाले हैं। आप घर बैठे यहां पर तैयारी कर सकते हैं। बहुत सारे बच्चे कहते हैं कोचिंग के बिना कुछ नहीं होगा। मैं ताल ठोक के कहता हूं हर कोई विद्यार्थी यहां ब्रिलियंट होता है, यूनिक होता है। सबसे पहले यहां पर एक पॉइंट याद रखो कि गलती आप एक साथ क्या कर रहे हो, 120 नंबर लेने के लिए और वो अटक जाता है 70 से 80 नंबर पर। बात क्या कर रहे हैं गाइस, खीर मत फैलाना है, यानी आप ये अपना समझ रहे हो आधा घंटा मैंने ये खोल लिया, ईवीएस खोल लिया, आधा घंटा ये खोल लिया, आधा घंटा वो खोल लिया, ये नहीं सर करना है आपको। अगर वाकई में ctet pass करना है ना, CTET वाकई में पास करना है तो केवल एक सब्जेक्ट उठाओ और वो जीरो से लेकर शिखर तक पढ़ लो। और एक सब्जेक्ट को मैं मानता हूं केवल आप 3 घंटे में खत्म कर सकते हो। कैसे खत्म कर सकते हो, और केवल वीडियो वॉच करके तो आप एक ही घंटे में खत्म कर सकते हो। एक प्लेलिस्ट आपको मनोविज्ञान की उठाना है, जब तक मनोविज्ञान खत्म ना हो जाए तब तक आपको रुकना नहीं है। और मनोविज्ञान की प्लेलिस्ट मैंने नीचे दे दी है। मैंने लाखों बच्चों को पास कराया और मैंने देखा कि इस बार बच्चे असफल हुए हैं, तब मैंने फिर से दोबारा स्टार्ट करा पढ़ाना। मैंने कहा फिर पढ़ाऊंगा और ये लास्ट बार पढ़ाऊंगा, अंतिम बार पढ़ाऊंगा, इसके बाद मैं प्रैक्टिस ही करवाऊंगा जब भी आगे एग्जाम आएगा, याद रखना। तो गाइस या क्या करना है, पहले मनोविज्ञान दोबारा, मनोविज्ञान के पढ़ते समय आप कोई भी दिन जब तक मनोविज्ञान खत्म ना हो जाए तब तक आप हिंदी नहीं, ईवीएस नहीं उठाएंगे, कुछ नहीं उठाएंगे। एकदम खत्म हो दूसरी प्लेलिस्ट उठाओ फटाफट। और हमेशा याद रखना नोट्स बना के याद रखना है, नोट्स बना के करना है। एग्जाम के 2 घंटे पहले तुम्हारा नोट्स बहुत काम आएगा क्योंकि रिवीजन कर पाओगे। 120 नंबर लाना है तो क्या करना तरीका है, यहां पर कुछ बच्चे 2 घंटे पढ़कर इतिहास रच देते हैं, कुछ बच्चे 8 घंटे पढ़कर भी फेल हो जाते हैं क्योंकि तरीका, कारण क्या है, उनका तरीका गलत होता है कि हम क्या पढ़ रहे हैं। अब बात आती है क्या पढ़ रहे हैं, बात यह भी आती है, सबसे पहले पॉइंट ये आता है कि आप जो पढ़ रहे हैं ना, ईवीएस आपने उठाया तो आपने कॉन्सेप्ट क्वेश्चन उठाना स्टार्ट कर दिए, पेडागोजी पे ध्यान नहीं दिया, ठीक है। अब बात आती है, आपने मैथ की बात करें, मैथ में बहुत इंटरेस्टिंग पॉइंट ये है कि मैथ के बच्चे क्या करते हैं, कोई भी बहन कोई भी भाई मैथ देखा, उसको लगा हुआ है मैथ, उसने स्टार्ट कर दिया आर एस अग्रवाल, या फिर उसने कुछ भी उठा के जो है यादव की पब्लिकेशन उठा के, किरण की उठा के कर दिया स्टार्ट। लेकिन कभी आपने ये गौर किया है, उस चीज को आपने गौर ही नहीं किया है कि जो आपके में आता ही नहीं, आर एस अग्रवाल का दूर दूर से रिश्ता ही नहीं है CTET CTET से, तो भैया आप क्यों परेशान हो? आपको अगर करना ही है, वाकई में अगर आपको लगाना है, कुछ भी लगाना है, तो आप प्रीवियस ईयर पेपर उठाओ 2011 से लेकर आज तक के लगा डालो। मैं वादे के साथ कहता हूं कि आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएगा कि क्वेश्चन कैसे तरीके से, वही पैटर्न आपको रिपीट हो जाएगा, बस संख्याएं चेंज होती रहती हैं। लेकिन ये बताओ 15 क्वेश्चन आते हैं आपके कॉन्सेप्ट, 15 क्वेश्चन तो आपके सवाल में भी, मैथ में भी तो आपके यही आएंगे पेडागोजी में कि छात्र अगर परेशान है या छात्र को दिक्कत है, अगर छात्र को पढ़ने में रुचि नहीं है तो क्या करेंगे। तो मैथ भी तो भैया पंद्रह नंबर की डिजिट वाली आती है और पंद्रह नंबर की आती है भैया, बिल्कुल कॉन्सेप्ट वैसी वाली पेडागोजी की, तो पेडागोजी तो सिंपल होती है, सही हो जाएगा। अब बात आती है सिंपल तो होती है लेकिन क्वेश्चन नहीं है उसके। तो मैंने क्या करा है, सारी वीडियो देखिए, बच्चे यहाँ पर परेशान ये ना करें कि हमें सर वीडियो नहीं मिल रही है, हमें सर कॉन्सेप्ट, देखो आप एक चैनल का चुनाव करो, सारे यूट्यूबर्स अच्छे होते हैं, सारी बुक्स अच्छी होती हैं, लेकिन बुक्स में थोड़ा सा मैटर समझ में कम आता है, ये मुझे पता है और मैं भी ये मानता हूँ क्योंकि मुझे भी दिक्कत होती थी, ठीक है। तो आपको क्या करना है, एक चैनल को उठाना है, उसकी प्लेलिस्ट एंड तक खत्म कर देनी है मनोविज्ञान की, उसके बाद आपको ईवीएस उठानी है, खत्म कर देनी है, उसके बाद आपको हिंदी को, और उसके बाद सारे आपको पचास परसेंट ये कॉन्सेप्ट क्वेश्चन हो जाएंगे, यानी थॉर्नडाइक, पावलोव, स्किनर, ये सारे अगर आपने मनोविज्ञान में नहीं पढ़े तो आपका मनोविज्ञान में कोई भी नंबर पंद्रह से ज़्यादा नहीं आएगा, मेरे मतलब बिल्कुल कंफर्म है। क्योंकि अगर आपने स्किनर, थॉर्नडाइक, पावलोव, पियाजे ये नहीं पढ़ा, क्योंकि यहीं से तो क्वेश्चन बनते हैं और यहीं से आपकी पेडागोजी बनती है। तो मनोविज्ञान उठाओ, खत्म करो, आज के बाद मनोविज्ञान दोबारा मत कहना कि सर मैंने पढ़ाई नहीं है, और ईवीएस भी पढ़ा रहा हूं, मैथ भी आप करो तो कंप्लीट, एक प्लेलिस्ट करो कंप्लीट, लेकिन नोट्स बनने चाहिए। इसके अलावा ये सारी कॉन्सेप्ट क्लियर कराने के बाद पचास परसेंट आपका क्लियर हो जाएगा, बचा पचास परसेंट में तीन हज़ार क्वेश्चंस करा दिए। लो तीन हज़ार क्वेश्चंस की यहाँ पर हमने अलग से प्लेलिस्ट बना दी है, एक वीडियो आ भी चुकी है वहां पर। अगर ये वीडियो आप बाद में देख रहे हैं, अगर एग्जाम के पहले ये वीडियो देख रहे हैं तो वीडियो वहां पर पूरी मिल जाएंगी, एक बार आप चेक करो प्लेलिस्ट करके, है ना। अगर आपको सर्च करने में दिक्कत आ रही है तो गुरुजी वर्ल्ड मनोविज्ञान प्लेलिस्ट ऐसा लिख दिया करो यूट्यूब के सर्च ऑप्शन में, एकदम से खुल जाएगी। तो यहां पर ये चीजें बिल्कुल आसान है, लेकिन अगर आपको कोई भी अपडेट नहीं मिल रही है तो बेस्ट ऑप्शन है क्या, टेलीग्राम। टेलीग्राम को जुड़ने के लिए आपको क्या करना है, गुरुजी एक स्पेस देना है, गुरुजी की स्पेलिंग तो पता ही होगी, क्या स्पेलिंग बच्चे नहीं डालते हैं सही, और फिर बाद में कहते हैं जी डाल दिया, लास्ट में जी आई नहीं डाला, एक स्पेस नहीं दिया, स्पेस देना जरूरी है, W O R L D, ठीक है। तो खीर नहीं फैलाना है, आपको एक प्लेलिस्ट उठानी है और कंप्लीट कर लेना है, चाहे दो घंटे पढ़ो, ये नहीं मैटर करता, ठीक है। एक घंटे पढ़ो, लेकिन क्या है, कंप्लीट होना चाहिए। अपने घर को धोखा नहीं देना है, माता पिता को नहीं देना है और खुद को नहीं देना है। याद रखना, आने वाला समय बेहतरीन अगर चाहते हो तो आज मेहनत कर लोगे, थोड़ा हम मेहनत करेंगे, थोड़ा आप मेहनत करोगे, आने वाला समय अपने आप उम्दा हो जाएगा। टेलीग्राम से जुड़ने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वहीं पर आपको नोटिफिकेशन मिलता है और जितने भी क्लासेस मैं चला रहा हूं आपको रात के बारह बारह बजे तक क्लासेस मिलती हैं। तो याद रखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना बहुत जरूरी है, क्योंकि आपको अपडेट नहीं मिलेगी तो फायदा ही नहीं है मेरा पढ़ाने का, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलेगा। और आपको गलती ये नहीं करनी है कि साथ में सारी खीर फैला के बैठ जाना है कि ईवीएस भी पढ़ लिया, ये भी पढ़ लिया। अरे सर, किताबों को नहीं पढ़ो, पहले कॉन्सेप्ट को पढ़ो कि क्या आना है, ठीक है। ये चीज़ें कॉन्सेप्ट आपको लिंक में नीचे दे दूंगा, नीचे लिंक मिलेगी जहां पर आप कमेंट करते हो वहां पर क्लिक करो, उस लिंक को संभाल के रखना। वो एक लिंक में आपको क्या करना है, एक ही लिंक में आपको सारी वीडियो मिल जाएंगी। दस दस मिनट की वीडियो है, आप चाहो तो एक घंटे में खत्म कर सकते हो। जय हिंद, वंदे मातरम, इंकलाब जिंदाबाद।